Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और आज हम करने वाले हैं capital structure में trading on equity. Financial management chapter ना काफी बड़ा हो गया क्योंकि इसमें बहुत सारे टॉपिक है, लेकिन ये जो टॉपिक अभी हम करने वाले हैं ना गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रैक्टिकल पार्ट है और एग्जाम्स में आता है। टू थाउजेंड सोलह के एग्जाम में भी ऐसा क्वेश्चन आया है, तो इसे अच्छी तरीके से समझना। एंड सेकेंड थिंग कि इसके ऊपर प्रीवियस वीडियो बन रखी है, यानी कि पार्ट वन, तो उसे जरूर देखना, अदरवाइज ये नहीं समझ आएगा। तो कंसेप्चुअल नॉलेज के लिए आपको फर्स्ट पार्ट देखना है एंड अब हम सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो करें, देखो सबसे पहले capital structure में trading on equity का हमने मतलब समझा था। trading on equity क्या होता है? trading on equity का मतलब होता है कि कंपनी डिबेंचर्स, लोन वगैरह इशू करती है, यानी कि जिन पर हमें फिक्स्ड इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। क्यों इशू करती है? ताकि उनके शेयर जो होल्डर्स है उनको ज्यादा इनकम हो सके। तो आप कहोगे इससे शेयर होल्डर्स को का मतलब शेयर होल्डर्स का क्या मतलब है, उनको ज्यादा इनकम होने का क्या मतलब है? हम अपनी कंपनी में लोन इशू कर रहे हैं, डिबेंचर इशू कर रहे हैं ताकि शेयर होल्डर्स को बेनिफिट हो। तो यस, ऐसा होता है क्योंकि हमें इंटरेस्ट सस्ता पड़ता है, क्योंकि उससे उस पर हमें कोई टैक्स देना नहीं पड़ता, ठीक है। लेकिन उसकी सिर्फ एक कंडीशन है कि कंपनी में तभी फायदा होगा ऐसी सिचुएशन का जब कंपनी में R O I, R O I मतलब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगा कंपैरेटिवली इंटरेस्ट रेट के। यानी कि अगर आप बाहर से पैसा उठाते हो, लोन उठाते हो, डिबेंचर्स व्हाटएवर, और उस पर आपको इंटरेस्ट रेट पड़ता है टेन परसेंट। कितना पड़ रहा है गाइस? टेन परसेंट। तो आपका return on investment ten percent से ज्यादा होना चाहिए। अब रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होता है? E B I T divided by capital employed into hundred. इसका क्या मतलब हुआ? इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि भाई आपने जो पैसा लगाया ना, उस पर आप जो पैसा अर्न करने वाले हो वो कितना परसेंट है। Earning earning before interest and tax, जिसमें से अभी तक आपने कोई भी ना इंटरेस्ट पे किया ना टैक्स, यानी कि आपके हाथ में पैसा कितना आया। मैं कहती हूँ मेरे हाथ में आए एक लाख रुपए। कैपिटल एम्प्लॉयड मैंने लगाया था बिजनेस में दस लाख इंटू हंड्रेड, तो एक लाख दस लाख का कितना परसेंट होता है गाइस? Ten percent. तो टेन परसेंट यानी कि मेरा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना है? टेन परसेंट। तो और इंटरेस्ट कितना है? Ten percent. तो मैं यानी कि trading on equity में बेनिफिट नहीं उठा पाऊंगी। मेरा आर ओ आई या तो इलेवन परसेंट हो, ट्वेल्व परसेंट हो, थर्टीन हो, फिफ्टीन हो, ट्वेंटी हो, जितना ज़्यादा गैप होगा उतना ज़्यादा हम इक्विटी में मतलब trading on equity का प्रोसीजर कर सकते हैं, डिबेंचर इशू कर सकते हैं और उससे शेयर होल्डर्स को बेनिफिट होगा। लेकिन अगर हमारा आर ओ आई कम है और इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है तो हम नुकसान में जाने वाले हैं, तो हमारे शेयर होल्डर्स को कोई भी बेनिफिट नहीं होगा।
अब इस सिचुएशन को समझाने के लिए मैंने दो केस स्टडीज ली हैं। First is favourable favourable leverage and second is unfavourable leverage. Favourable leverage क्या होता है? फेवरेबल लीवरेज का मतलब मैं पहले ही बता चुकी हूँ, फाइनेंशियल लीवरेज, जिसमें हमने ये देखा था कि भाई डेट कितना हम ले सकते हैं, डेट कितना होगा हमारे इक्विटी के प्रपोर्शन में, उसे बोलते थे। अब फेवरेबल का मतलब ये होता है कि हाँ हम trading on equity कर सकते हैं। फेवरेबल लीवरेज मतलब जब हमारा आर ओ आई ज़्यादा है किससे, इंटरेस्ट रेट से, और अनफेवरेबल होता है जिसमें आर ओ आई हमारा लेस है इंटरेस्ट से। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक सिचुएशन समझते हैं, थोड़ा सा ध्यान से समझना गाइस, आपके लिए बड़ा न्यू टॉपिक है एंड I will try कि मैं इजी जितना हो सके उतने इजी वे में आपको समझा सकूं। देखो पहली दो सिचुएशन कौन सी मैंने ली है, अभी हम अनफेवरेबल को भूल जाते हैं, अभी हम फेवरेबल लेते हैं। हमें कंपनी में पैसा एम्प्लॉय करना है, लगाना है तीस लाख रुपए। कितना? तीस लाख। तो इक्विटी और debt we have two option. ठीक है, इक्विटी में हमने लगाया तीस लाख पहला, ठीक है, हमने कोई डेट नहीं लिया। फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास ये है कि सारा पैसा हम शेयर्स के थ्रू इशू कर दें, हम कोई इंटरेस्ट डिबेंचर नहीं ले रहे हैं, तो हमने कुछ नहीं लिया। तो हमारी कैपिटल कितनी लगी? तीस लाख है, तीस लाख ही है, लेकिन पूरे शेयर होल्डर्स के थ्रू है। अब अर्निंग हमारी होती है गाइस, let suppose चार लाख, ठीक है, कितनी हो रही है? चार लाख हो रही है। अब सबसे पहले जब भी हमें अर्निंग होती है, that is E B I T, earning before interest and tax, तो फर्स्ट स्टेप होता है इंटरेस्ट पे करना, then होता है टैक्स पे करना। अब हमने इसमें से इंटरेस्ट पे करना है, हमने तो कोई लोन लिया ही नहीं, तो हमारा कुछ भी इंटरेस्ट नहीं गया। अब हमारी आगे अर्निंग बिफोर टैक्स कितनी आ गई? अभी भी चार लाख है, क्योंकि हमने कुछ भी इंटरेस्ट पे नहीं किया, हमारा बनता ही नहीं था। अब बिफोर टैक्स आगे चार लाख, हमारा टैक्स रेट है थर्टी परसेंट, फोर लाख का थर्टी परसेंट अगर हम माइनस करें, ये सब कुछ सपोज कर रखा है, आप इधर फोर्टी परसेंट भी ले सकते हो, फिफ्टी परसेंट भी ले सकते हो। अब फोर लाख का thirty percent one lakh twenty thousand हमने माइनस कर दिया। अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना आ गया? फोर लाख में से वन लाख ट्वेंटी गया, टू लाख एटी थाउजेंड। अब two lakh eighty thousand rupees हमारे पास यानी कि हाथ में बच गए टैक्स देने के बाद, समझना गाइस, ठीक है। अब दो लाख अस्सी हजार में हमारे पास कितनी कैपिटल हमने इशू करी थी गाइस? तीस लाख रुपए। अगर दस रुपए का एक शेयर हुआ तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए? तीन लाख। अब हमने क्या करना है, अब देखो दो लाख अस्सी हजार रुपए हमारे हाथ में आ रहे हैं, कितने शेयर होल्डर्स हैं? तीन लाख शेयर होल्डर हैं। दस रुपए का एक शेयर हुआ तो पर शेयर कितने टोटल शेयर हैं? तीन लाख। हम इसको जब कट करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री आएगा हमारा आंसर, यानी कि पर शेयर होल्डर कितना अमाउंट मिलने वाला है? Zero point nine three. Okay, तो ये यानी कि उनकी अर्निंग पर शेयर हो रही है। अर्निंग पर शेयर कैसे निकालते हैं? जो भी आपका अमाउंट आया है earning divided by number of shares.
ठीक है। अब सेकेंड ऑप्शन हम लेते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें ई बी I T, यहाँ पर अगर मैं आपको ये बताऊं कि हमारा आर ओ आई कितना है, तो आर ओ आई निकालने का फॉर्मूला क्या होता है guys, E B I T upon में कैपिटल एम्प्लॉयड इंटू हंड्रेड। यहाँ पे हमें कितना पैसा मिल रहा था, चार लाख। चार लाख कितने रुपए लगाने पर, तीस लाख लगाने पर, इंटू हंड्रेड कितना परसेंट होता है। अगर मैं कट करूं पाँच पाँच और एक चालीस, थर्टीन पॉइंट समथिंग आएगा इसका आंसर, यानी कि आपको जो अर्न हो रहा है वो thirteen point something three three आएगा, ठीक है। यानी कि अभी आपका इंटरेस्ट टेन परसेंट है और आपकी earning thirteen point three three है, और यहाँ पे तो हमने लोन लिया ही नहीं, यानी कि हमारा R O I thirteen point three three percent था। तो यानी कि हम अगर इंटरेस्ट रेट इससे कम मिलता है तो हम ले सकते हैं। तो अब हमने सेकंड ऑप्शन अपनी कंपनी के सामने रखा कि भाई तीस लाख रुपए चाहिए ना, तीस लाख में से बीस लाख रुपए के आप शेयर इशू कर दो और उसमें टेन परसेंट आप इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट बढ़ रहा है, क्यों ना कुछ लोन ले लें। तो हमने दस लाख रुपए का लोन ले लिया, ठीक है। अब बीस लाख शेयर्स, दस लाख रुपए का लोन, टोटल हो गया तीस लाख रुपए। अभी भी हमारी अर्निंग चार लाख है। चार लाख में से सबसे पहले that is called E B I T, E B I T में से हमें सबसे पहले earning before interest and tax, अब हमें इंटरेस्ट पे करना है। इंटरेस्ट दस लाख का टेन परसेंट, अगर हमने एक लाख रुपए दे भी दिया तो इंटरेस्ट पे करने के बाद अर्निंग बिफोर टैक्स रह गया तीन लाख। चार लाख में से एक लाख गया, तीन लाख रुपए। अब हमें इस पर टैक्स पे करना है, that is thirty percent, हमने माइनस कर दिया। अब हमारे हाथ में रह गया दो लाख दस हजार रुपये। दो लाख दस में से हमारे पास नंबर ऑफ, यानी कि अब शेयर होल्डर्स के पास आ गए दो लाख दस हजार रुपये। अब नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, बीस लाख रुपए की शेयर कैपिटल है, दस रुपए का एक शेयर है, तो बीस लाख, it means बीस लाख रुपए आपके पास दस रुपए का एक शेयर। तो नंबर ऑफ शेयर्स कैसे आते हैं, बीस लाख डिवाइडेड बाय टेन, तो यानी कि आपके पास दो लाख शेयर होंगे, तभी आपने दो लाख शेयर दस रुपए के हिसाब से इशू करे, आपके पास बीस लाख रुपए आए हैं। सो दो लाख शेयर से डिवाइड किया, आंसर आया वन पॉइंट जीरो फाइव, यानी कि इस केस में शेयर होल्डर्स के हाथ में कितना पैसा आ रहा है, एक रुपये पाँच पैसे, जबकि यहाँ पे आ रहा था जीरो पॉइंट नाइन्टी थ्री। तो यहाँ देखो इंटरेस्ट शेयर मतलब डिबेंचर इशू करने से या लोन लेने से हमारे शेयर होल्डर्स की इनकम बढ़ गई ना, that is called trading on equity. और वो तब बढ़ी है जब आपका R O I interest rate से ज़्यादा है। हमने आर ओ आई निकाला thirteen point three three, that's why हमारा इंटरेस्ट रेट से वो ज़्यादा पड़ा है।
ठीक है, और हमें उस चीज़ का बेनिफिट भी हुआ। अभी अगर हमें और इंटरेस्ट वाले अपना लोन वगैरह इशू करना होता तो हम इजीली कर सकते हैं क्योंकि हमारा आर ओ आई ज़्यादा है गाइज। लेकिन अब जो मैं थर्ड एंड फोर्थ सिचुएशन लूँगी उसमें आर ओ आई कम होगा तो हमें इस केस में नुकसान होता है। तो ये तो पहला केस था जिसमें आर ओ आई जो है वो ज़्यादा हो तो हमें बेनिफिट होता है। तो गाइज आपको ये पार्ट समझ आया, यानी कि इन दो सिचुएशन में हमने फेवरेबल लीवरेज को पढ़ा है जिसमें हम एक चीज़ पर कंसिडर करते हैं कि आर ओ आई ना ज़्यादा होना चाहिए इंटरेस्ट रेट से, तभी हम trading on equity कर सकते हैं, तभी हम और डिबेंचर इशू कर सकते हैं, तो कंपनी बेनिफिट उठाएगी। आपको इसके लिए ये एक तो स्टेप्स याद होने चाहिए। स्टेप्स कौन सा है? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका जो भी ई बी I T आएगा उसमें से सबसे पहले इंटरेस्ट माइनस होगा, फिर टैक्स माइनस होता है, फिर जो भी इनकम आती है वो आपके शेयर होल्डर्स के हाथ में जाती है। तो नंबर ऑफ शेयर्स से आप डिवाइड करते हो तो दो लाख दस हज़ार डिवाइडेड बाय टू लाख, तो आंसर आएगा। ये होता है अर्निंग पर शेयर, ठीक है। सो गाइस ये फेवरेबल लीवरेज है, इसको अच्छे तरीके से समझना है आपको, कितनी कैपिटल है इस चीज़ को कंसिडर करना है, उसमें से क्या सबसे पहले माइनस होगा इंटरेस्ट, then क्या माइनस होगा टैक्स, जो अमाउंट आएगा वो नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड होगा। नंबर ऑफ शेयर्स अगर आप में से किसी को भी निकालने नहीं आते तो आप बहुत इजीली समझ सकते हो। अगर आपने बीस लाख रुपए आपके पास आए हैं और आपके पास दस रुपए का एक शेयर है तो बीस लाख डिवाइडेड बाय दस आपके दो लाख शेयर है। तो आप इजीली इस चीज़ को समझ सकते हो और इसको trading on equity कहा जाता है। और ये हमारा फेवरेबल लीवरेज का केस है। नेक्स्ट वीडियो में हम अनफेवरेबल लीवरेज को पढ़ेंगे।